पाकिस्तान के लाहौर में लश्कर आतंकी अब्दुल रहमान मक्की और Hafiz Saeed का बेटा तलहा सईद ने खुलेआम भारत के खिलाफ जहर उगला। लाहौर में खुलेआम रैली कर लश्कर आतंकी मक्की ने Hafiz Saeed की नजरबंदी पर पाकिस्तान सरकार को जमकर कोसा।
हाफिज मोहम्मद सईद की गिरफ्तारी, नजरबंदी सख्त कर दी।
देश के नए राष्ट्रपति के तौर पर Ram Nath Kovind 25 जुलाई को शपथ लेंगे। जीत के बाद Ram Nath Kovind ने कहा, गरीबों के बीच से उठकर राष्ट्रपति बन जाऊंगा, कभी सोचा नहीं था। आज अपने जन्मदिन के मौके पर शंकर सिंह वाघेला गुजरात में अपने समर्थकों के साथ शक्ति प्रदर्शन करेंगे। गुजरात में क्रॉस वोटिंग की शिकायत के बाद कांग्रेस ने विधायकों को वाघेला की जन्मदिन पार्टी में जाने पर कार्रवाई की चेतावनी दी। लालू यादव के बेटे और बिहार के स्वास्थ्य मंत्री तेज प्रताप यादव के पेट्रोल पंप का लाइसेंस रद्द किया गया। सीमा विवाद पर विदेश मंत्री Sushma Swaraj ने संसद में कहा, पहले चीन डोकलाम से सेना हटाए तब भारत की सेना हटेगी। गुजरात के कई जिलों में भारी बारिश की चेतावनी के बाद अहमदाबाद जिला प्रशासन अलर्ट पर। केंद्रीय मंत्री अरुण जेटली ने कहा कि गौरक्षा के नाम पर गुंडागर्दी बर्दाश्त नहीं, लेकिन राजनीतिक रंग भी गलत। रिलायंस इंडस्ट्रीज का पहले पहुंचा। गाजियाबाद के कविनगर में पुलिस ने मुठभेड़ के बाद एक बदमाश को गिरफ्तार किया। जम्मू कश्मीर के अलग अलग इलाकों में बादल फटने और जमीन खिसकने से 13 लोगों की मौत हो गई, जबकि कई लोग लापता हैं। शाहरुख खान को आईपीएल से जुड़ा फेमा मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने नोटिस जारी कर 23 अगस्त को तलब किया। ऑस्ट्रेलिया को 36 रन से हराकर भारत महिला विश्व कप क्रिकेट के फाइनल में पहुंच गया, जहां 23 जुलाई को उसका मुकाबला इंग्लैंड से होगा। भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान मिताली राज विश्व कप 2017 में सबसे ज्यादा रन बनाने वाली खिलाड़ी बनी।
अमेरिका के मशहूर गायक चेस्टर बेनिंगटन का शव लॉस एंजलिस में उनके घर पर फंदे से लटका पाया गया। पंजाब के जालंधर में हथियारबंद नकाबपोश बदमाश एक शराब के ठेके को लूटकर फरार हो गए।